Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं आज अपना नेक्स्ट chemotherapeuticagents, जहां हम पढ़ने वाले हैं fluoroquinolones एंड macrolides के बारे में, ठीक है ना। तो फिर जैसा कि मैंने लास्ट लेक्चर में भी बोला था कि बेटा जो जो ये जो हमारे पास एजेंट्स हैं, अगर आपके ये सेम एजेंट्स फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में भी रहे हों फर्स्ट ईयर में, तो दोनों को कंबाइन करके पढ़ना, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री को पहले पढ़ना फिर इसको पढ़ना, बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, ठीक है ना, और बहुत अच्छा भी लगेगा, चीजें आसान लगेंगी और याद होने में भी अच्छा रहेगा, क्योंकि वहां पे बहुत सारे जो इसके अंदर क्लासिफिकेशन होगा और वहां पे जो ड्रग्स होंगे उनको याद करने में काफी ज्यादा आसान रहेगा, क्योंकि दोनों सेम सेम रहेंगी, ठीक है ना। तो चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग fluoroquinolones के बारे में। तो क्या कह रहा है fluoroquinolones, एक्चुअली ये बने किससे हैं, फ्लोरो हटा दें तो क्विनोलोन से बने हुए हैं, ठीक है ना। तो क्विनोलोन्स क्या है, these are the synthetic. कैसे हैं ये सिंथेटिक, बेटा मार्क करेंगे कौन सिंथेटिक है, ये मार्क करके रखना है, कौन सेमी सिंथेटिक है, कौन नेचुरल है, ठीक है ना। Synthetic antimicrobial having quinolone structure, कौन सा स्ट्रक्चर पाया जाता है इसके अंदर, क्विनोलोन। ये देखो क्विनोलोन दे दिया मैंने। अगर ओ इसके बगल में है तो टू क्विनोलोन और इसके सामने सामने है तो फोर क्विनोलोन। ये जो पूरा स्ट्रक्चर है ये क्या कहलाता है, क्विनोलोन कहलाता है। अब यहीं पर हम लोग अगर बगल में कहीं पर क्या लगा देंगे, फ्लोरो लगा देते हैं, तो क्या बन जाता है, फ्लोरोक्विनोलोन बन जाएगा। Now they are active primarily against gram negative bacteria. ये सबसे ज्यादा ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया दो टाइप के होते हैं, एक ग्राम पॉजिटिव और एक ग्राम नेगेटिव, ठीक है ना। तो ये सबसे ज्यादा ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के अगेंस्ट काम करते हैं। दो यद्यपि द न्यूअर फ्लोरिनेटेड कंपाउंड, जो नया अब फ्लोरिन उसमें ऐड कर दिया है, तो क्या बोला गया है, फ्लोरिनेटेड कंपाउंड आल्सो इनहिबिट, रोकता है ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया को। The first member nalidixic acid introduce in mid 1960, ठीक है ना, जो इसका पहला मेंबर था फ्लोरोक्विनोलोन का, नेलिडिक्सिक एसिड, ठीक है, ये इंट्रोड्यूस हुआ था 1960 में, ये याद रखेंगे। Now in 1980 by fluorination, fluorination हमारा केमिस्ट्री का एक क्या है, रिएक्शन है, जिसके अंदर हम फ्लोरीन को ऐड करते हैं हाइड्रोजन को हटा करके, of the quinolone structure at position 6, कौन सी पोजीशन पे है, 6 नंबर पोजीशन पे है। And piperazine substitution at position number 7, जब 7 पे लगाते हैं तो क्या बनता है हमारा, पिपराजीन बनता है, resulting in derivative called fluoroquinolones with high potency. इनकी क्षमता बहुत ज्यादा होती है, ठीक है ना। Okay, expanded spectrum, slow development of resistance, इनकी पोटेंसी बहुत ज्यादा है, इनका स्पेक्ट्रम बहुत बड़ा है, यानी कि बहुत सारी वैरायटी ऑफ बैक्टीरिया को ये लोग किल करते हैं। इनका रेजिस्टेंस बैक्टीरिया इनके खिलाफ बहुत धीमे बना पाता है, तुरंत नहीं बना पाता है। बेटर टिश्यू पेनेट्रेशन, टिश्यूज में बहुत अच्छे से पेनेट्रेट कर पाता है। एंड गुड टॉलरेबिलिटी, बॉडी हमारी बहुत इसको अच्छे से टॉलरेट कर लेती है। तो हम देख सकते हैं जेनरिक फ्लोरोक्विनोलोन हमने यहाँ पर पोजीशन नंबर 6 पे क्या लगा दिया है, फ्लोरीन लगा दिया है, ठीक है। तो हमारा ये तो नैलिडिक्सिक एसिड हो गया। पी फ्लॉक्सासिन, सिप्रोफ्लॉक्सासिन, ये सिप्रोफ्लॉक्सासिन बेटा याद रखेंगे, ठीक है ना, काफी कॉमन है। ओके, देन यहीं से हमारा आता है क्या, लीवोफ्लॉक्सासिन, मॉक्सीफ्लॉक्सासिन और सीटोफ्लॉक्सासिन। तो ये वाली ड्रग, ये वाली ड्रग और ये वाली ड्रग, ये तीन ड्रग तो आप लोग अच्छे से जानते होंगे, ठीक है। तो कौन से नंबर, छह नंबर पे फ्लोरीन लगा हुआ है, किसके लगा हुआ है, क्विनोलोन स्ट्रक्चर के लगा हुआ है। तो ये छोटी मोटी बातें हैं जो यहाँ पे हमें समझनी थी। तो ये स्ट्रक्चर वगैरह थोड़ा बेटा इसलिए पढ़ाता हुआ चल रहा हूँ, जो तुम्हारा फर्स्ट ईयर की बायोकेमिस्ट्री है, प्लस अब कंबाइंड दोनों मिलकर के कहाँ पे तुम्हारे ऊपर अटैक करने वाले हैं, ये exit exam में दोनों एक साथ। तो दोनों को मर्ज करके कोशिश यही करो बायोकेमिस्ट्री और pharmacology में जो क्लासिफिकेशन वगैरह आता है, और साथ साथ में एक फार्माकोथेरेप्यूटिक्स, अगर उसका कोई टॉपिक मिलता हुआ है तो इन तीनों को अगर साथ में मिला के पढ़ोगे तो बहुत बढ़िया जोड़ी बनती है। खैर अभी अगर लास्ट टाइम पे आ गए हो, एग्जाम टाइम पे आ गए हो, उसी टाइम पढ़ना स्टार्ट किया तो मेन मेन पढ़ो, और अगर शुरुआत से पढ़ रहे हो तो बेटा तीनों को कंबाइंड लेके चलने की कोशिश करना, ठीक है। आगे आते हैं, अगर कोई टॉपिक कंबाइंड वाला है तो ये नहीं जबरदस्ती उसको भी उठा लो। कोई टॉपिक ऐसा लगता है कि तीनों में है तो तीनों को साथ पढ़ो, कोई टॉपिक लगता है केवल दो में है बायोकेमिस्ट्री और pharmacology में तो इन दोनों को साथ लेके पढ़ो, कोई लगता है नहीं इसी में ही और कहीं नहीं है तो इसको ही पढ़ो, ठीक है ना, दिमाग से काम करना है। अब classification, first generation, second generation. First में कौन है, नॉरफ्लॉक्सासिन, इसको भी सब लोग जानते होंगे, यूटीआई इन्फेक्शन में बहुत ज्यादा काम होता है। सिप्रोफ्लॉक्सासिन, ऑफ्लॉक्सासिन, ठीक है ना। सेकंड जनरेशन लिवोफ्लॉक्सासिन, मॉक्सीफ्लॉक्सासिन, जेमीफ्लॉक्सासिन, और ये तो बहुत अच्छे जानते होंगे तुम लोग, और ऊपर के ये तीन बहुत अच्छे से जानते होंगे, बहुत कॉमन मेडिसिन है, आमतौर पे चलती रहती है, ठीक है। तो fluoroquinolones हो गए हमारे पास। In addition to other second generation fluoroquinolones, फिर क्या दे रहा है ये, pazufloxacin and balofloxacin are available in India. इनके अलावा ये दो सेकंड जनरेशन ड्रग हमारी इंडिया में भी अवेलेबल है। एक्चुअली होता क्या है, कुछ ड्रग्स बाहर की कंट्रीज में बैन होते हैं, बट अपनी कंट्रीज में ये फिलहाल अवेलेबल है अभी। अब बात करें सिप्रोफ्लॉक्सासिन, यहां पे बेटा मैंने सिप्रोफ्लॉक्सासिन का जिक्र कर रहा हूं क्योंकि थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब यहां पे थोड़ा सा मैकेनिज्म को भी लिया है मैंने, बहुत डिटेल नहीं, केवल एक मेन पॉइंट कि करता क्या है, पूरा मैकेनिज्म पूरी एक्सप्लेन डिटेल में नहीं कर रहा हूं मैं, ठीक है ना। इतना मैकेनिज्म तो आप लिख सकते हो, कैसे, क्या मैकेनिज्म है, fluoroquinolone inhibit the enzyme bacterial DNA gyrase, जो उसका डीएनए को रेप्लिकेट करने में हेल्प करता है उसको मार देता है वो, इतना बस याद रखना है, ठीक है ना। बहुत पूरा कैसे मारता है, क्या करता है, वो सब कुछ नहीं, ठीक है। तो डीएनए गायरेस, अगर डीएनए रेप्लिकेशन आप लोगों को याद है तो डीएनए गायरेस क्या करता है, डीएनए को जोड़ने में हेल्प करता है हमारा। तो बैक्टीरिया के डीएनए गायरेस एंजाइम को ये मार देते हैं, ठीक है। प्राइमरी एक्टिव होते हैं ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में, विच निक्स, ये यहां पर यहां चाहिए था, which nicks double standard DNA. Nick मतलब होता है जोड़ना। DNA gyrase gram negative bacteria में डीएनए को क्या करता है, जोड़ देता है।
और जब डीएनए नहीं जुड़ेंगे, अच्छा कब जोड़ना है भाई, जब नए अपने आप को रेप्लिकेट करता है ना, रेप्लिकेट करता है, डीएनए का रेप्लिकेशन होता है, उसमें एक लैगिंग स्ट्रैंड है, एक लीडिंग स्ट्रैंड है, याद आ रहा है? तो जो लैगिंग स्ट्रैंड होता है फिर बाद में जुड़ना होता है उसको, अगर प्रोसेस याद है तो ठीक है, अदरवाइज कोई बात नहीं। जब डीएनए का रेप्लिकेशन होता है <coughs> उस समय डीएनए की जुड़ने की प्रोसेस होती है। तो ये डीएनए गायरेज ही नहीं होगा तो डीएनए जुड़ नहीं पाएगा, मेरा बैक्टीरिया पनप नहीं पाएगा। It is most potent first generation fluoroquinolone, काफी ज्यादा ताकतवर फर्स्ट जनरेशन का ड्रग है, एक्टिव है, ब्रॉड रेंज ऑफ बैक्टीरिया, बहुत बड़ी रेंज ऑफ बैक्टीरिया को ये, ब्रॉड रेंज ऑफ बैक्टीरिया मतलब बहुत बड़ी रेंज ऑफ बैक्टीरिया को ये किल करता है। The most susceptible one are the aerobic gram negative bacilli. जो सबसे ज्यादा किसको मारता है ये, सबसे ज्यादा किसके ऊपर असर करता है, gram negative bacilli, coccus bacilli, ठीक है। अब देखो अगर आप लोगों को ये पता है कि एक होता है स्ट्रेप्टोकोकस, एक होते हैं बेसिलाई, रॉड से बैक्टीरिया होते हैं, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ें पता है तो चीज़ें पढ़ना बड़ी आसान हो जाती हैं, और नहीं पता तो फिलहाल फिर रटने जैसा हो जाता है, कोई बात नहीं, समझ लो कि रॉड शेप की बैक्टीरिया होती है इसलिए बेसिलाई लिखा जाता है। अदरवाइज तुम यहाँ केवल बैक्टीरिया लिख के आ जाओगे ना तब भी चल जाएगा, ठीक है। Specially the Enterobacteriaceae and Neisseria. देखो बेटा जब वन मार्क्स क्वेश्चन बन के उठेगा ना तुम्हारा, तो ये इंटरनल क्वेश्चन यहीं से उठते हैं फिर, और एक जनरल जब क्वेश्चन लिखने की बारी आती है तब हमें आप सिंपल बैक्टीरिया लिख दो, चल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो थोड़ा सा स्पेशल है इसको लेकर के, वो चीज़ें लेके चल रहा हूँ मैं यहाँ पर। जैसे कि अगर वन मार्क्स क्वेश्चन यहाँ से कहीं से उठेगा, थोड़ा सा एक्स्ट्रा है बेटा, तो वो तुम कवर कर ले जाओगे। Ciprofloxacin is rapidly absorbed orally but food delays absorption. इसका फूड जो है इसके एब्जॉर्प्शन को डिले करता है। And first pass metabolism occur, इसका फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म होता है। Ciprofloxacin and other fluoroquinolones are contraindicated during pregnancy. देखो साफ साफ कह दिया है, प्रेगनेंसी के समय बचे, इसलिए सेल्फ मेडिकेशन नहीं करना चाहिए। कहाँ कहाँ इसका इस्तेमाल, अच्छा सिप्रो का जहां जहां इस्तेमाल है वो इस्तेमाल हम सबके लिए यूज कर सकते हैं, ठीक है। यूजेस कह लो या इंडिकेशंस कह लो। Urinary tract infection, UTI, gonorrhoea, chancroid, bacterial gastroenteritis, typhoid है, bone, soft tissue, gynaecological and wound infection है, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है, anthrax, tuberculosis, gram negative septicaemia है, मेनिंजाइटिस, कंजक्टिवाइटिस। अब बारह है जो तुम्हें आसान लगे। आसान का मतलब जैसे मैं बताऊं, जो शुरुआत से हम लोग पढ़ते आते हैं, तो आसान लगने के लिए जैसे कि यूटीआई तुम्हें लगेगा कि हाँ जाना पहचाना है, गोनोरिया जाना पहचाना लगेगा, टाइफाइड जाना पहचाना लगेगा, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन जाना पहचाना लगेगा, टीबी ट्यूबरक्लोसिस जाना पहचाना लगेगा, मेनिंजाइटिस। तो जो तुम्हें इजीली जाने पहचाने लगता है कि हाँ ये हम याद कर लेंगे बेटा, हमेशा उसी को याद किया जाता है, ठीक है ना। बात बाकी छोड़ दो क्योंकि हमें चार पांच तो याद करना ही है। अब डोज की बात करें तो यहां पर सिप्रोफ्लॉक्सासिन किस किस बैक्टीरिया के ऊपर ये इफेक्ट करता है, खैर इसको याद करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। यूटीआई साथ साथ में यहाँ पे वो भी दे दिया, देखो सिस्टिस वो भी दे दिया, साइट या डिजीज कहाँ पे अफेक्ट करेगा या कौन सी जगह पे असर डालेगा या कौन सी बीमारी पे असर डाल रहा है ये, तो इंडिकेशन, ठीक है ना, ये मिल गया मेरे को, तो ये मैंने एक चार्ट बना के दिया है तुम लोगों को। डोजेस ढाई सौ M G B I D three days, ढाई सौ M G B I D seven से फोर्टीन डेज, ठीक है ना। ये तो समझते हो ना भाषा, B I D Q twelve H ये सब समझाया हुआ है मैंने। नॉरफ्लॉक्सासिन का दे दिया है, कॉम्प्लिकेटेड यूटीआई है, इसको साइनसाइटिस, सिस्टिस, ठीक है, डायरिया वगैरह कई जगह इस्तेमाल कर सकते हैं। लीवोफ्लॉक्सासिन का भी दे दिया है, चार सौ एम जी बारह बारह घंटे में, पाँच सौ एम जी वंस डेली सात दिनों के लिए, मॉक्सीफ्लॉक्सासिन और गैमीफ्लॉक्सासिन। तो these are the dose, these are the medicine drugs, ठीक है। तो आपको फिलहाल ये याद करने हैं, इंडिकेशन है ऊपर वाला याद कर लो, चाहे यहाँ पे देख लो, एक ही बात है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पे दो टर्म आएंगे, एक आएगा कैप, कैप क्या बीमारी है, कम्युनिटी अक्वायर्ड निमोनिया, और एक आएगा सीओपीडी, खैर इसको तो आप अच्छे से जानते हो, क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज होती है, ठीक है। तो इनमें भी इनका यूज होता है। तो बेटा ये एंटीबैक्टीरियल बैक्टीरिया से होने वाली जो बीमारियां हैं ना, उनकी एक लिस्ट तैयार कर लो। देखो बहुत अच्छी चीज बताऊं मैं, अब आगे दिमाग में तो बता दूं, ये सारे सारे हमारे क्या जाता है एंटीबैक्टीरियल है सारे के सारे, तो डिजीज कॉज्ड बाय बैक्टीरिया डालना। देखो समझदार बच्चा क्या करेगा, देखो बताता हूं मैं क्या करना है तुम लोगों को, एक छोटा सा काम, दो मिनट लूंगा, ठीक है। डिजीज कॉज्ड बाय, अरे कहाँ चला गया, हाँ, तो यहां पर आते हैं हम लोग, डिजीज कॉज्ड बाय बैक्टीरिया, ठीक है, इसकी एक लिस्ट तैयार कर लो। थ्रॉट है, साल्मोनेला ट्यूबरक्लोसिस है, हुपिंग कफ है, क्लेमाइडिया, ई कोलाई है। अब पूरा चल, चले जाओगे तो पूरी एक लिस्ट मिल जाएगी, ठीक है ना, पूरी एक लिस्ट मिल जाएगी। इसी यहां से ढूंढ लो, गूगल से ढूंढ लो, मैं नहीं कह रहा यही पढ़ो, किसी और का पढ़ लो, ठीक है। तो गूगल तो बाबा, जैसे हमेशा कहता हूँ गूगल बाबा तो गूगल बाबा ही है, ठीक है ना, ओके। तो एक लिस्ट तैयार कर लो और उसमें दस या बारह तैयार कर लो, तीन चार, जब भी बोले कि हाँ ये ड्रग एंटीबैक्टीरियल है तो चार डिजीज इसमें लिख दी, चार उसमें लिख दी, लिख के चले आए, ठीक है। तो बड़ा चीजें आसान करो, टफ नहीं। आगे आते हैं इंडिकेशन। इंडिकेशन जो ऊपर वाले हैं वो वहां से मैंने उठा के यहां लिख दिए। Community acquired pneumonia, hospital acquired pneumonia, chronic obstructive pulmonary disease, diabetic foot infection, skin और soft tissue infection, intra abdominal infection, urinary tract infection, prophylaxis, ये सारे बेटा टर्म पड़े हुए हैं इसलिए मैं रीड कर दिया केवल, ठीक है ना। प्रोफाइलैक्सिस मतलब होता है बचाव के लिए, पहले से preventive, for trans urethral resection of bladder tumour, tumour जो ब्लैडर में हो जाता है उसके केस में, prophylaxis for endoscopic retrograde col cholangiopancreatography, ठीक है, पैंक्रियास की एक तरह की अंदर ट्यूब डाल के जो किया जाता है, एक तरह का प्रोसेस है डायग्नोज करने का, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये थे, ये सामने तुम लोग चाहो तो सीधा सीधा ये याद कर लेना, यहाँ पे सिंपल से ये जो थे स्पेशली, ये स्पेशली मैंने किसके लिए बता दिए थे, सिप्रो के लिए थे। इसी को तुम लोग कॉमन वे सब में डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। और ये हमारा एक कॉमन ये आ गया, कंफ्यूज नहीं होना, डिजीज यानी इंडिकेशन मतलब किन बीमारियों में काम आ रहा है, ठीक है। कॉन्ट्रा इंडिकेशन हमेशा की तरह hyper sensitivity, pregnancy, lactation, epilepsy, ये यहाँ पे ध्यान रखेंगे, एपिलेप्सी और क्यूटीसी प्रोलोंगेशन। ये जो क्यूटीसी प्रोलोंगेशन जिन लोगों का होता है, क्यूटीसी क्या है, क्यूटीसी क्या है, हम लोग हार्ट का पढ़ चुके हैं, <laughs> पढ़ा कि नहीं पढ़ा? हार्ट में ग्राफ होता है इस टाइप से, T T T T T T T, याद आया? तो इसमें जो अपना क्यूटी होता है, इसमें जो अपना क्यूटी वाला पार्ट होता है, उसका जो प्रोलोंगेशन होता है, उसमें जब बढ़ोतरी हो जाती है, खिंचता है लंबा, उस केस में ये कॉन्ट्राइंडिकेटेड होता है, नहीं दिया जाता है। क्लियर है बातें? आगे आते हैं नाउ मैक्रोलाइड, ठीक है। तो अपने पास क्विनोलॉन्स यानी कि fluoroquinolones खत्म हो गए, अब आते हैं हम लोग macrolides पे। तो macrolides क्या है? These are the antibiotic having macrocyclic lactone ring. क्या पाई जाती है इनके अंदर? मैक्रोसाइक्लिक लैक्टोन रिंग, मैक्रोसाइक्लिक, ठीक है ना। तो विद अटैच्ड शुगर, और साथ में एक शुगर भी अटैच रहता है। Erythromycin is the first member discovered in 1950। इसका जो पहला मेंबर था वो एरिथ्रोमाइसिन था, जो 1950 मिला था, इसलिए इसको प्रोटोटाइप कहते हैं हम लोग। तो इट वाज आइसोलेटेड, एरिथ्रोमाइसिन को किससे निकाला गया था? स्ट्रेप्टोमाइसिस एरिथ्रिस, जो कि एक क्या है, बैक्टीरिया है, ठीक है। एरिथ्रोमाइसिन इज ए बैक्टीरियोस्टैटिक है ये, at low but cidal for certain bacteria only at high concentration. Low concentration में बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोकता है, हाई कंसंट्रेशन में बैक्टीरिया को मार डालता है, है ना, high concentration. Erythromycin act by inhibiting bacterial protein synthesis, ये लो इसका मोड ऑफ एक्शन हो गया। तो मोड ऑफ एक्शन अगर कुछ बच्चों को याद करना तो बस ये एक लाइन का ये याद रख सकते हैं कि बैक्टीरिया की प्रोटीन सिंथेसिस को रोक देता है। अब प्रोटीन सिंथेसिस को अगर पूरा प्रोसेस तुम लोगों को याद है तो अच्छी बात है, अदरवाइज कोई बात नहीं, केवल इतना याद रखेंगे। ऑल कोकाई, स्ट्रेप्टोकोकाई है ना ये, स्ट्रेप्टोमाइसिस, ठीक है। All cocci readily develop resistance to, अच्छा ये नहीं, all cocci, cocci bacillus typhus, जो अलग अलग बैक्टीरिया होते हैं उसमें कोकाई बैक्टीरिया है वो रेजिस्टेंस डेवलप कर लेता है एरिथ्रोमाइसिन के लिए बहुत जल्दी, mostly by acquiring the capacity to pump it out. ये अपने अंदर एक सिस्टम जनरेट कर लेता है कि जैसे ही एरिथ्रोमाइसिन इसके अंदर घुसेगा ये उसको पंप करके बाहर निकाल देगा, ठीक है, कि जैसे अंदर अच्छा खतरा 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 बाहर फेंक दिया उसे, चल भैया एरिथ्रोमाइसिन बाहर चल, तुम्हारा हमारी बॉडी में कोई काम नहीं। अब एरिथ्रोमाइसिन का यूज कर लें तो हम लोग उसको अल्टरनेट, अगर पेनिसिलिन नहीं है तो उसका हम इस्तेमाल कर लेते हैं। किस किस केस में? Streptococcal pharyngitis, tonsillitis, pharyngitis, pharynx, tonsillitis, tonsil, mastoiditis, community acquired respiratory infection, जो रेस्पिरेशन इन्फेक्शन होता है पूरी कम्युनिटी में फैल रहा होता है, डिप्थेरिया, टिटनेस, सिफिलिस, लेप्टोस्पायरोसिस, ठीक है ना। फर्स्ट चॉइस ड्रग है, अगर क्या हो जाए, हुपिंग कफ हो जाए, कैंक्राइड हो जाए या एटिपिकल निमोनिया हो जाए जो कि माइकोप्लाज्मा निमोनिया के द्वारा होती है, उस केस में हम सबसे प्रीफर, सबसे पहले हम इसी का इस्तेमाल करते हैं एरिथ्रोमाइसिन का। सेकंड चॉइस ड्रग मतलब अगर कोई दूसरी ड्रग नहीं है तब हम किसका इसका इस्तेमाल करते हैं, किस केस में, कैम्पाइलोबैक्टर एंट्राइटिस इसके इन्फेक्शन में, लेजियोनेरिस निमोनिया के केस में और क्लेमाइडिया ट्रैकोमेटिस के केस में, ठीक है। बीमारियां बहुत सारी हैं जो इजीली याद हो उसको पहले याद करोगे और फिर धीरे धीरे उसमें एडअप करते चलोगे, जितनी बार रिवीजन करोगे उतनी बार उसको चीजों में एडअप करते चलोगे, ठीक है। क्लियर है? तो ये एरिथ्रोमाइसिन की बात हो गई। अब मैं बात करूं इसकी क्लासिफिकेशन में, तो इसका बेटा जो क्लासिफिकेशन है वो थोड़ा सा अलग है। इसमें हम मेंबर, ये बहुत लंबी रिंग होती है, इसमें 12 मेंबर रिंग रहेगी, 14 मेंबर, 15 मेंबर, 16 मेंबर, 17 मेंबर, तो रिंग के हिसाब से इसका क्लासिफिकेशन होता है, ठीक है। मैथमाइसिन 12 मेंबर में आती है, 14 मेंबर में दो कैटेगरी आती है, नेचुरल और सेमी सिंथेटिक। नेचुरल में अपना erythromycin A to F, erythromycin A, erythromycin B, erythromycin C, और जिससे मिल रहा है उसी के हिसाब से उसकी नेमिंग हो रही है, ओलिंडोमाइसिन और स्पोरियोमाइसिन। देन सेमी सिंथेटिक की बात करें तो रॉक्सिथ्रोमाइसिन, ये बड़ा कॉमन सा है, ठीक है। देन डाइरिथ्रोमाइसिन, फ्लोरिथ्रोमाइसिन, क्लैरिथ्रोमाइसिन, ये ड्रग भी बड़ी कॉमन है। डेवर्सिन, आइथ्रो 15 मेंबर रिंग एरिथ्रोमाइसिन अगेन एक कॉमन, एरिथ्रोमाइसिन सुना होगा, बड़ा अच्छा ड्रग है, ठीक है। 16 मेंबर नेचुरल सेमी सिंथेटिक दोनों आते हैं, josamycin, kitasamycin, spiramycin and midecamycin. Then semi synthetic इसमें यह आ गया, देन लैंकासिडीन कॉम्प्लेक्स, ठीक है ना। तो एक एक याद कर लेंगे पहले, इसमें नेचुरल सेमी सिंथेटिक में एक एक याद कर लेंगे। 12, 14, 15, 16, 17 रिंग के हिसाब से है। क्लियर है बातें? डोज जो तुमको पसंद हो वही डोज हम याद करेंगे, ठीक है, ओके। या जिस ड्रग को हम जानते हैं, जैसे कोई बच्चा कहता है अरे एरिथ्रोमाइसिन को तो बहुत अच्छे से जानता हूं मैं, है ना, जैसे मेरे को अच्छे से पता है एरिथ्रोमाइसिन का इस्तेमाल मैंने बहुत ज़्यादा हुआ है मेरे बॉडी के ऊपर, तो मुझे पता है ये दिन में एक ही खाई जाती है 500 सौ एम जी। तो देखो यहाँ पे होगा 500 सौ M G once daily, 1 hour before और 2 आवर आफ्टर फूड, खाना खाने से 1 घंटे पहले या बाद में, खाली पेट नहीं, या दोपहर का खाना खाने जा रहे हो तो उससे 1 घंटे पहले, खाली पेट मत खा लेना, ठीक है ना। तो जिसको जो याद करना हो, एरिथ्रोमाइसिन ढाई सौ से पाँच सौ एम जी की आती है टैबलेट, क्लैरिथ्रोमाइसिन है, ठीक है, ढाई सौ से पाँच, ज़्यादातर सब बीडी रहेंगी यहाँ पर, ये वंस है, एरिथ्रोमाइसिन क्या है, वंस है, तो बीडी आ गया, ठीक है ना। तो जो ड्रग्स तुमको इजीली याद हो जाए या जिनके बारे में तुम जानते हो उस ड्रग की डोज याद रख लोगे, ठीक है, चाहे बीडी वीडी करके याद रख लो, बीडी बीडी नहीं बीडी या टीडीएस करके याद रख लो, या 10 एम जी पर के जी पर डे के हिसाब से याद कर लो। क्लियर है? ओके।
Now indication, indication हम ऊपर देख भी चुके हैं, upper and lower respiratory tract infection, sinusitis, otitis, whooping cough, atypical pneumonia. Azithromycin का कहाँ का इस्तेमाल हो सकता है? ये क्लेरिथ्रोमाइसिन के लिए स्पेशली था, अदरवाइज मत लिखो इसको, डायरेक्ट क्या लिखो, डिजीज के नाम लिख दो। Legionnaires pneumonia, chlamydia trachomatis, donovanosis caused by Calymmatobacterium granulomatis, ठीक है ना। Then chancroid and PPNG urethritis. PPNG क्या है? पेनिसिलिनेज प्रोड्यूसिंग निजेरिया गोनोरिये, ठीक है ना, दैट इज कॉल्ड पीपीएनजी, ठीक है। रॉक्सिथ्रोमाइसिन अल्टरनेटिव टू एरिथ्रोमाइसिन है फॉर रेस्पिरेटरी, ईएनटी, स्किन, वही कॉमन से सारी बीमारियां हैं। तो यहाँ पर रेस्पिरेटरी आ गया, अपर लोअर इन्फेक्शन आ गया, साइनाटाइसिस, साइनसाइटिस हो गया जो नाक की प्रॉब्लम होती है, ईएनटी आ गया, स्किन आ गया, सॉफ्ट टिश्यूज हमारे जो टिश्यूज में इन्फेक्शन होता है उसके लिए हो गया, ठीक है। Contra indication same, hypersensitivity, pregnancy और हेपेटिक डिसफंक्शन, अगर लिवर सही से काम नहीं कर रहा है तो, ठीक है। तो यहाँ थोड़ी सी जो बीमारियां हैं वो थोड़ी सी अलग थी, तो जहां पे लगे कि हाँ यार इसकी बीमारियां थोड़ी कॉमन नहीं है, थोड़ी अलग सी है, उसको स्टार मार्क कर लो। तुमने पचास तरह के एजेंट पढ़े, उसमें तुमने देखा कि पांच या दस ऐसे हैं जिनकी बीमारियां थोड़ी अलग सी हैं, बाकी चालीस की सेम सेम जैसी है। ये सब बेटा जब सीक्वेंस में पढ़ते हो ना तो अपने आप दिमाग काम करता है, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ कह रहा हूँ, यहाँ बीमारियां थोड़ी अलग सी हैं, तो इसको मार्क कर लो कि यार इसकी बीमारियां अलग से थोड़ी सी याद करनी पड़ेंगी दो तीन, ठीक है ना। Otherwise upper and lower respiratory tract infection, ये तो, ये तो कॉमन ही है इतना वर्ड, ठीक है। पढ़ाई आसान करो, टफ नहीं। ओके, तो ये अपना छोटू मोटू सा लेक्चर खत्म हो जाता है। तो करना क्या है, पढ़ाई करनी है, रिवाइज करना है, पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो। All the best.